हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक माई चैनल सुनीता आई जी टिप्स देखे फ्रेंड्स आज मैं ये तोरण पट्टी रिजान लेकर आए हूं बहुत ही सुन्दर पट्टी है ये देखे फ्रेंड्स दो कलर से इसको बनाएंगे दू कलर के उन ले लेंगे ब्लू और नेलो कलर चली फ्रेंड्स देखते किस तरीके से बनाएंगे चेंड्स बना लेंगे एक नोट लगा करके इस तरीके से हमें fifteen चैन बना लेना है 15 चैन बना करके इसको डबल करेंगे हर एक चैन से एक एक क्रोशिय निकाल करके डबल कर लेना है देखें फ्रेंट्स 15 चैन बनके कम्प्लीट हो गया आप इसको डबल करेंगे हर एक चैन से एक एक रोशिया बनाते जाएंगे देखे प्रेंस यह फर्स्ट वाला चैन है इस तरीके से निकाल करके हमें डबल करते जाना है हर एक चैन से देखे फ्रेंस इस तरीके से पूरे चैन को डबल कर लेंगे इस तरीके से हर एक चैन से निकालते हुए यहां तक डबल कर लेना है देखे फ्रेंस पूरे चैन को डबल कर लिए डबल करने के बाद अब इसमें पट्टी डिजाइन पनाना श्टार्ट करेंगे इस तरीके से हमें 5 डबल क्रोशे बना लेना पहले हर एक क्रोशे को उपर से 5 क्रोशे को उपर से 5 क्रोशे बना लेंगे फिर सेकेंड बनाएंगे यहां से देखें टू थर्ड क्रोशे को उपर से 3 क्रोशे बना लेंगे देखें फ्रेंज फाइब क्रोशे बना लेंगे हमें 3 चैन बना लेना है 3 चैन बना करके 4 क्रोशे को गयर देंगे वन टू थरी फोर फोर क्रोशे को गयर देंगे वहां से हमें इस तरीके से क्रोशे से निकालना है इस तरीके से लंबाई में त्री और ये फोर फोर बार इस तरीके से उनको निकाल लेंगे निकालने के बाद अब हमें इसको इस तरीके से जोड़ देना है इसको बांद देंगे यहाँ पर वन कर देंगे अब दूसरा इसी तरीके से निकालने के बाद फिर इसको हमें एक कर लेना है पूरे को देखे फ्रेंट से इस तरीके से बना के फिर थ्री चैन बना लेंगे थ्री चैन बना करके फिर फोर क्रोशिय के गैब देंगे फोर क्रोशिय के गैब दे करके हमें यहाँ फाइब क्रोशिय बना लेना है हर एक क्रोशिय के उपर से फाइब क्रोशिय बना लेंगे देखेई फ्रेंट्स यह फहले लाइन बनेके कंप्लीट हो गई अब सेखेड लाइन बनाना भी फाइब क्रू शे बनाना है पहले हमें anno बहुत अन्य फ्रेंट्स देखें फ्रेंट्स बान यह 2 3 5 देखिए 4 और 5 5 बनके complete हो गए फिर 3 chain ले लेंगे 3 chain ले करके अब यहाँ यहीं से बीच से हमें 4 को निकालना है 1 2 3 फोर क्रोशिय में बनने के बाद वह step एक कर this कर दीन है कि इस तरीके से फिर वहीं से हमें कि और और निकालना है फोर क्रोशिय वान oon oto' कि त्री दी इस तरीके से चोटे वालि ही याइन बनते जाएगी फिर ठ्रीचे इन बना लेंगे, 3 chain बना करके, 5 crochet बना लेंगे यहाँ, 5 crochet बना के, यह वाले line complete करतेंगे, देखें फ्रेंट्स यह second line बनके complete हो गई, अब 3rd line बना लेंगे, 5 crochet बना लेंगे, 3 chain बना लेंगे, चले फ्रेंट्स फर्ले 5 crochet बना लेंगे, 5 crochet बना करके, 3 chain, 3 chain बना करके, फिर यह चोटी वाली चोटी जाएन है, उसके बीच से हमें 4 crochet निकालना है, इस तरीके से 4 crochet बना लेंगे, फिर इसको एक कर देंगे पूरे को जोड़ करके, फिर वहीं से 4 crochet बना लेना है, एक ही जगे से, फोर फोर कुरोशिया दो बार निकाल लेंगे, यह वाले डिजाइन इसी तरीके से बनती जाएगी, इसी तरीके से यह वाली पट्टी बनके complete होएगी, सेम इसी प्रोसेस से पूरी पट्टी बनके complete हो जाएगी, जितनी लंबाई आप पट्टी की रखना चाते हैं, आप सेम, इसी तरीके से पूरी पट्टी बनके complete हो जाएगी, सिम्पल सी पट्टी डिजाइन है पट्टी बहुत ही जल्दी बनके कम्प्लीट हो जाती है इसी तरीके से पूरे पट्टी को बना के कम्प्लीट कर लेंगे फिर कम्प्लीट होने के बाद फिर उसके बीच में एक-एक मोती लगा के कम्प्लीट करेंगे देखे फ्रेंस दूनों साइट से 5-5 क्रोशिया बीच में 3 चैन बना लेंगे फिर बीच में ये चोटी वाली डिजाइन में फोर-फोर क्रोशिया बना के कम्प्लेट कर लेंगे सेम इसी प्रोसेस से पुरी पट्टी बन के कम्प्लेट हो जाएगी झाली सब्टी प्रोन के कर दोगाएगी सेढ दोरजjang का वाली से सेれंगे ठी दात के कि फैसे दो कि ग disruption कि अना म객, प्रोशिया बना तेओे जाएगी, उेचा होगपा आना । क्ण़्दी प्टी डें लेंगे भी सBack walls ये जरा गुर मोइवागी feedback. देखे प्रेंस इसी तरीके से पट्टी को बना लेंगे जितनी भी आको पट्टी की लंबाई रखने है आप इसी तरीके से बना लें अब यलो कलेर से यहां से पट्टी बनने के बाद फिर साइट से हमें यलो तरीके से नोट लगा लेंगे लिखाने के लगाने कर चैयर कर लेंगे उनको इस तरीके से खीजेंगे आप इसकी लंबाई अपने हिजाब से रख लें छोटा या बड़ा आप कर सकते हैं थ्री इस तरीके से थ्री क्रूशे निकालेंगे थ्री क्रूशे निकालने के बाद इस तरीके से इसको जोड़ देंगे वन हो जाएगा वन होने के बाद फिर हमें यहां इस तरीके से उसको पट्टी से जोड़ेंगे यहां इस तरीके से slip stitch ले करके जोड देंगे फिर हमें यहां इस तरीके से चेन निकाल देंगे चेन निकालने के बाद लंबाई में उनको खीचेंगे यहीं से 3 क्रोशिया यहां पर 3 क्रोशिया निकाल देंगे 3 क्रोशिया निकाल करके इसको इस तरीके से जोड देंगे फिर यहां पत्टेसे में जोड़ना है यहीं से slip stitch ले लेंगे इस तरीके से एक चेन ले लेंगे इस तरीके से चेल दे करके यहां उनको इस तरीके से खीचेंगे फिर थ्री क्रोशिया निकाल लेंगे बहुत ही यह वारी डिजाइन बनाना इजी है इस तरीके से बना लेंगे फिर निकालने के बाद फिर इसको इस तरीके से बन कर लेंगे फिर पट्टी से जोड़ देंगे slip stitch ले करके देखे इस तरीके से पूरे को जोड़ के complete करना है देखे फ्रंट से इस तरीके से हर एक साइड में इस तरीक बना के complete कर लेंगे चारो साइड में इस तरीके से बना के complete कर लेना है फिर उसके बाद इस पर बीच बीच में मोती लगा लेंगे देखे फ्रंट्स यह गोल्डन कलर की बड़ी वाली मोती है इसको सुई के मदद से इसको बीच बीच में लगा लेंगे